पाठ चौदह। क्रिया। पढ़िए और समझिए। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? बंदर की झोपड़ी में सो रहे थे। बंदर ने लात मारी रो रहे थे। मम्मी ने प्यार किया हंस रहे थे। पापा ने पैसे दिए नाच रहे थे। भैया ने लड्डू दिए खा रहे थे। उपरोक्त पंक्तियों में आए रंगीन शब्दों से किसी न किसी कार्य के करने का बोध हो रहा है, अतः ये सभी शब्द क्रिया हैं। अब निम्न वाक्यों को पढ़िए। ठंडी हवा चल रही है, झरना बह रहा है, ज्वालामुखी फट रहा है, बाहर वर्षा हो रही है, उपवन में फूल खिले हैं। उपरोक्त वाक्यों में आए रंगीन शब्दों से किसी कार्य के करने का बोध नहीं हो रहा है, बल्कि इनके द्वारा कार्य के स्वयं होने का बोध हो रहा है, अतः ये सभी शब्द भी क्रिया हैं। यह भी जानो, क्रिया के बिना कोई भी वाक्य पूर्ण नहीं होता। जिन शब्दों से किसी कार्य के करने अथवा होने का बोध हो, उन्हें क्रिया कहते हैं। धातु, क्रिया के विभिन्न रूपों में जो अंश समान रूप से पाया जाता है, उसे धातु कहते हैं। जैसे पढ़ता, पढ़ रहा है, पढ़ेंगे, पढ़ चुका, पढ़ना चाहिए आदि। इन सभी क्रिया रूपों में पढ़ एक ऐसा अंश है जो सभी में समान रूप से प्रयुक्त हुआ है, अतः पढ़ धातु है। धातु के रूपों में ना प्रत्यय जोड़ने पर क्रिया का सामान्य रूप प्राप्त होता है, जैसे तैर बराबर तैरना, तैर जमा ना, लिख बराबर लिखना, लिख जमा ना, भाग बराबर भागना, भाग जमा ना, बोल बराबर बोलना, बोल जमा ना, उड़ बराबर उड़ना, उड़ जमा ना, हंस बराबर हंसना, हंस जमा ना। क्रिया में परिवर्तन। क्रिया शब्द विकारी होते हैं, अतः लिंग, वचन और कारक के कारण इनका रूप परिवर्तित हो जाता है। जैसे लड़का पढ़ता है, लड़की पढ़ती है, लिंग के कारण परिवर्तन। लड़का खेलता है, लड़के खेलते हैं, वचन के कारण परिवर्तन। लड़के ने खाना खाया, लड़के के द्वारा खाना खाया गया, कारक के कारण परिवर्तन।
क्रिया के भेद। कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद होते हैं। एक, सकर्मक क्रिया। दो, अकर्मक क्रिया। एक, सकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं का फल कर्ता पर न पड़कर सीधा कर्म पर पड़ता है, उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे, डाकिया पत्र बांट रहा है, निशा अच्छा चित्र बनाती है। उपरोक्त वाक्यों में पत्र व चित्र कर्म है, जिन पर क्रिया बांट रहा है, वह बनाती है का फल पड़ रहा है, अतः ये सकर्मक क्रियाएँ हैं। सकर्मक क्रियाएँ दो प्रकार की होती हैं, क, एक कर्मक क्रिया, ख, द्विकर्मक क्रिया। क, एक कर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं में केवल एक कर्म होता है, उन्हें एक कर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे, निखिल दूध पीता है, विशाल पुस्तक पढ़ता है। ख, द्विकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं में दो कर्म होते हैं, उन्हें द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे, दीप्ति सहेली को पत्र लिखती है, मैं विशाल को टेलीफोन करूँगा। दो, अकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं का फल किसी अन्य पर न पड़कर सीधे कर्ता पर पड़ता है, उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे, कुत्ता दौड़ता है, नेहा लिखती है। उपरोक्त वाक्यों में कुत्ता व नेहा करता है, जिन पर क्रिया दौड़ता है वह लिखती है का फल पड़ रहा है, अतः ये अकर्मक क्रियाएँ हैं। अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया की पहचान। अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया को पहचानना कोई कठिन काम नहीं है और सरल तरीका यह है कि हम वाक्यों को सुनकर मन में उनके संबंध में क्या और किसे शब्द लगाकर प्रश्न पूछें। यदि उनका उत्तर मिलता है तो यह सकर्मक क्रिया होगी, अगर उत्तर नहीं मिलता है तो क्रिया अकर्मक होगी। जैसे, राजेश गाना गाता है, रितु हंसती है। पहले वाक्य में प्रश्न पूछने पर राजेश क्या गाता है का हमें उत्तर मिलता है, गाना। किंतु दूसरे वाक्य में ऋतु क्या हंसती है का कोई उत्तर नहीं मिलता है, अतः गाता है सकर्मक क्रिया है और हंसती है अकर्मक क्रिया है। हमने सीखा, जिन शब्दों से किसी कार्य के करने अथवा होने का बोध हो उन्हें क्रिया कहते हैं। धातु रूपों में ना प्रत्यय जोड़ने पर क्रिया का सामान्य रूप बनता है। कर्म की दृष्टि से क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया तथा अकर्मक क्रिया।
जिन क्रियाओं का फल कर्ता पर न पड़कर सीधा कर्म पर पड़ता है, उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। सकर्मक क्रियाएँ दो प्रकार की होती हैं, एक कर्मक क्रिया तथा द्विकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं में दो कर्म होते हैं, उन्हें द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। जिन क्रियाओं का फल किसी अन्य पर न पड़कर सीधे कर्ता पर पड़ता है, उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं।